हेलो फ्रेंड्स, हमारी stitching channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में सीखेंगे इस स्कर्ट अंब्रेला plazo को बनाना। चलिए तो शुरू कर लेते हैं, जिसके लिए हमने ये साड़ी ली है। हम ओल्ड साड़ी से इसको बनाएंगे। साड़ी लेकिन ऐसी होनी चाहिए ज़्यादा घिसी पिटी ना हो, ताकि आपका जो plazo है वो भी लॉन्ग टाइम तक चले। तो ये हमने जॉर्जेट की साड़ी ली है और इसके लिए हमने ये अस्तर लिया है। तो हम अपने इस जो हमारा ये Circleplazo है इसको चालीस का बना के कंप्लीट तैयार करेंगे। तो हम अस्तर में कटिंग करेंगे। तो अस्तर को हम थोड़ा सा ऊंचा ही रखेंगे, मतलब दो तीन इंच ऊंचा, जितना कटेगा हम उतना इसमें से पूरा ले लेंगे। हाँ, लेकिन इस कपड़े का पना है वो पचास का है, जैसे चालीस का आता है उसको ऐसे तिरछा कर लेंगे, ठीक है। जैसे हम धोती सलवार के लिए बिछाते हैं। अब जैसे छत्तीस को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आता है, नाइन इंच लेकर के आता है, यानी कि नौ इंच। उसमें हम तीन इंच और एक्स्ट्रा ले लेंगे तो टोटल हो गया बारह इंच। तो हम यहाँ बारह इंच कमर के लिए निशान लगा लेंगे। आपकी जितनी भी कमर है इसी हिसाब से आपको निकालना है उसका चौथा हिस्सा। अब यहाँ से करने के बाद में वो छोटा बड़ा था उसको बराबर करके निशान डाल दिया है। अब यहाँ से मेज़र कर लेंगे, यानी कि जैसे कि सत्रह इंच अगर उस कोने से आ रहा है तो ये पूरा ही सत्रह पे ही होना चाहिए, पूरा सर्कल, ठीक है। ये हो गया। अब उसके बाद फिर से चेक कर लेते हैं तो देखिए एकदम बराबर है ना। अब ये हम क्या करते हैं कि अभी हम इसकी लेंथ देखेंगे। तो अभी हम इसमें आसन का निशान नहीं लगाएंगे, बेल्ट हम इसमें थोड़ी सी बड़ी लगाएंगे साढ़े सात इंच की। तो हमारा जो ये तैयार मतलब ये सैंतीस इंच आ रहा है, ठीक है, और हमें चालीस का तैयार करना है तो हम इतना ही ऊंचा लेंगे अपने अस्तर को। और जो हम धोती में कटिंग करेंगे वो हम पूरी चालीस पे करेंगे। तो इसमें हमें जॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं है। धो जो हमारी साड़ी है उसमें हमें थोड़ा सा जॉइंट लगाना पड़ेगा, क्योंकि उसका पना चालीस का है, इसका पना पचास का है। अगर आपको फुल पने का सिक्सटी इंच के पने का भी कपड़ा मिलता है तो आपको जॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ओल्ड साड़ी से आप ऐसे ही बना सकते हो Circleplazo. अब हम इसको कट कर लेते हैं और एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम निकाल देंगे, वो हमारी बेल्ट में काम आएगा। अब यहाँ से भी कमर वाले हिस्से को कट करके और हम यहाँ से भी जो छोटा बड़ा है इसको बराबर करके और इन सभी पार्टों को अलग कर लेंगे, यानी कि इसके दो पार्ट होने चाहिए दोनों पैरों के लिए। अब ये हो गया। अभी इसको खोलेंगे नहीं, धोती को सेम बिछा लिया है तिरछे में ही, जैसे हमने अभी अपने उसको बिछाया था अस्तर को। अब इसको हमने ऐसे बिछा कर थोड़ा सा फालतू पार्ट रखा है। टोटल नाप के हम लें तो तीन मीटर कपड़ा लग जाएगा आपका धोती इसमें पूरा Circleplazo में, मतलब तीन मीटर आप धोती से कट कर लीजिए। सेम कमर का मेजरमेंट लेने के बाद बस कमर का लेके और फिर हम निशान लगाएंगे लंबाई का। इसमें आसन का भी नहीं लगा रहे हैं हम अब, तो सेम हम देख लेते हैं पहले। अब ऊपर सेम साढ़े सात इंच निकाल देंगे इंच टेप को, और जहाँ पे भी चालीस आ रहा है वहाँ पे निशान लगाते जाएंगे, ठीक है। तो जहाँ पे भी चालीस आता है तो जॉइंट वैसे पूरे में नहीं आएगा, ये थोड़ा सा दिख रहा होगा आपको, बहुत छो मतलब थोड़े से हिस्से में जॉइंट आएगा।
दिख रहा होगा आपको, मैंने डबल कपड़ा बिछाया हुआ है यहाँ से। तो देखिए इतने में जॉइंट आएगा मेरा। तो यहाँ से हम थोड़ा सा जॉइंट लगा लेंगे, लेकिन कलरफुल फैब्रिक है ये तो इतना मतलब दिखेगा नहीं वो। अगर प्लेन फैब्रिक होता है तो वो साफ साफ दिखता है, लेकिन अगर आप कलरफुल फैब्रिक लोगे तो उसमें बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि इसमें जॉइंट है। और कभी भी जॉइंट लगाते टाइम उसे ऐसा ना कि छोटी बड़ी सिलाई करें, फिनिशिंग से लगाएं। अगर आप ऐसे उसे मतलब बेकार पने से लगाओगे तो वो एकदम गंदा लगेगा, तो अच्छे से लगाएं जॉइंट को। अब इसको कट कर देंगे। अभी हम क्या करेंगे कि ये जो कोना बचा है इसी को उठा के और दो तह में, दो मतलब दो जगह आएगा जॉइंट, तो दो तह में रखना है सिर्फ कपड़े को, दो पार्ट होने चाहिए कपड़े के। अब थोड़ा सा महसूस करेंगे हाथ से तो आपको पता लग जाएगा कि जो हमारा नीचे का सर्कल है वो कहाँ तक है। तो यहाँ तक मैं हाथ से महसूस करते हुए इसको पूरा निशान लगा रही हूँ। और अगर हम इसे इंच में नापने की बात करें तो ये चार इंच या पाँच इंच होगा बस, उससे ज़्यादा नहीं है। लेकिन आपको कट ऐसे ही करना है, अगर आप ऐसे ही कट करोगे तो आपको इसमें जॉइंट लगाने में दिक्कत आएगी। तो देखिए ये यहाँ पे लग जाएगा, आपको उम्मीद है मुझे समझ में आ रहा होगा। अभी हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हम इसमें आसन का निशान लगाएंगे। तो दोनों साइड से ओपन कर लेंगे इसको। तो देखिए अभी हम पहले नीचे वाले जो हमने अभी जॉइंट कट किए हैं उनको जोड़ लेंगे पहले ही, क्योंकि अगर हम बाद में जोड़ेंगे तो फिर कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए जैसे रखा है ऐसे ही जोड़ के तैयार कर लें। अलग-अलग पार्ट करके आप जोड़ोगे तो आप ऐसे भी जोड़ सकते हो। अब यहाँ से सेम साढ़े सात इंच ऊपर निकाल के बेल्ट के लिए निशान लगा लेंगे। तो यहाँ से हम जो बेल्ट है अपनी वो हम यहाँ से बारह इंच लेंगे और यहाँ से दो इंच लेंगे। आप इसको कम भी रख सकती हो अपने आसन को। तो हम आसन के लिए निशान लगा रहे हैं खुली वाली साइड को, ध्यान रखें आसन का निशान खुली वाली साइड को लगेगा दो इंच ऐसे। और लंबाई में अगर आप पतले हो तो यहाँ से आप इसे दस, दस या नौ इंच लें। तो आसन के लिए निशान लग गया है। अब सेम हमने अस्तर के ऊपर भी लगा लिया है। अब ये बेल्ट है हमारी, बेल्ट की जो चौड़ाई है वो साढ़े सात तैयार होगी। दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे क्योंकि हम इसमें इलास्टिक डालेंगे तो हमारी इलास्टिक की जो चौड़ाई है वो डेढ़ इंच है, तो उसमें दो एक्स्ट्रा लेंगे। तो अब हमने इसको अस्तर को और अपने इस कपड़े को पिनअप कर लिया है। और अभी हम क्या करेंगे कि इसमें जो हमने साड़ी का और हमारा कपड़े का जॉइंट था पहले उसको सिलेंगे हम, फिर उसके बाद हम चारों तरफ को सिलाइयाँ लगाएंगे क्योंकि अस्तर और जो आपका मेन फैब्रिक है वो अच्छे से अटैच होना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो अलग-अलग को जाए तो फिर उसमें फिनिशिंग नहीं आएगी, तो इसीलिए उसको पहले अच्छे से अटैच कर लें आप। अब यहाँ से अटैच करने के बाद तो ये देखिए ये हो गया। अब हम क्या करेंगे कि अब इसके ऊपर भी हम एक और सिलाई लगा देंगे। यहाँ से एक सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको अंदर की साइड मोड़ देंगे। देखिए अंदर की साइड मोड़ के और पूरा ही सर्कल को हम सिल लेंगे।
सिलने के बाद अब सेम अस्तर को भी हम मोड़ेंगे। एक एक इंच के बराबर ही मोड़ रहे हैं। आप चाहें तो यहाँ पे पीको भी करा सकते हो। तो देखिए मैंने दोनों पीस तैयार कर लिए हैं अपने। अभी हम क्या करेंगे, इनका आसन जोड़ लेते हैं। यहाँ से रखेंगे और आसन को जोड़ देंगे। ये आसन जुड़ गया है हमारा। अभी हम क्या करेंगे, अपनी बेल्ट को भी तैयार कर लेते हैं। बेल्ट को और अस्तर को हमने एक साथ अटैच कर लिया है। देखिए लंबाई में तो हमने आपको बेल्ट बता दी थी, लेकिन चौड़ाई है मतलब जो इसकी पूरी कमर है उससे नाप के आपको इसे एक्स्ट्रा को कट कर देना है। अब बस ऐसे रख के जैसे हम सलवार में बेल्ट लगाते हैं, बिल्कुल सेंटर से स्टार्ट करेंगे। इसमें कोई प्लेट नहीं आएगी, बस इतना है। तो अगर आपको ऐसे दिक्कत आती है तो आप बाद में इसे ज्वाइंट करें, पहले लगा लें पूरे पूरे खुले में, फिर उसके बाद ज्वाइंट करें। अब बस डेढ़ इंच के बराबर ऐसे मोड़ देंगे जितना हमारा इलास्टिक की चौड़ाई है। और मोड़ने के बाद अब फिर इसको नीचे से फिटिंग करते हुए ले आएँगे अस्तर को और अपने मेन फैब्रिक को, यानी कि जो हमारा जॉर्जेट का फैब्रिक है। और इसकी कुर्ती भी हम आपको जल्दी ही सिखा देंगे। इसकी जो कुर्ती होगी वो शॉर्ट में बनेगी, वो हम जल्दी ही आपके साथ शेयर कर लेंगे। तो ये देखिए हम पूरे को बराबर और थोड़ा सा हमने ओपन छोड़ दिया है क्योंकि वहाँ से हम इलास्टिक डालेंगे। इलास्टिक अपनी कमर से आपको दो इंच कम लेनी है। आप कमर से नाप के भी ले सकते हो। अब बस इसमें फिटिंग कर देंगे। जैसे हम सलवार की बॉटम पे से यानी कि मोहरी की साइड से फिटिंग करते हैं, उसी तरीके से एक एक इंच कपड़ा दबाते हुए हम दोनों साइड से इसकी फिटिंग कर लेंगे। फिर हम आपको इसका फाइनल लुक दिखाते हैं। अच्छी लगे वीडियो तो ज़रूर बताइएगा। कुर्ती का वीडियो भी इसके साथ ही मतलब जो इसकी मैचिंग कुर्ती बनेगी वो हम शेयर करेंगे आपके साथ। आप नीचे बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो देखिए बनने के बाद में एकदम चालीस इंच का पूरा प्रॉपर तैयार हुआ है। धन्यवाद आप सभी का अंत तक वीडियो देखने के लिए।